तक NPC, Normal Probability Curve के concept को समझने के लिए हमें basic concept समझने होंगे, वो होंगे अगर education में है, सिर्फ एक example लेके चलेंगे, achievement test की, psychology में लेके चलेंगे, intelligence test की, और भी example है, aptitude test, creativity test, लेकिन एक लेंगे, item word बार बार आएगा, उसका मतलब सिर्फ questions लेना है, वैसे इसका मतलब बड़ा है, mean, immediate mode, थोड़ा सा इसका concept clear होना चाहिए, population और sample, क्योंकि research की बात, बार बार points आएंगे, तो इनको सबसे पहले समझ लेते हैं, फिर NPC की समझना difficult नहीं है, क्योंकि हमने application करनी है, NPC की education में, that is why population का और sample का meaning, यहाँ से समझेगे, सिर्फ इतना याद रखना है, कि for example, मेरी population 9th grade students, जो CBSC board से affiliated school में पढ़ते हैं, और दिल्ली में है, आप पंजाब में रख सकते हो, जलंदर में, किसी district में, यह आपकी population है, हम मान के चल रहे हैं, कि वो 9th class के बच्चे 10,000 हैं, और आप उनका achievement test जहां comparison करना चाहते हो, जहां IQ intelligence test compare करना चाहते हो, it means, आप 10,000 बच्चों का data चाहते हो, data जब आएगा, measurement आएगी, it means, numbers में value होगी, data collect करने के लिए IQ test, जो आगे चल के समझाता हूँ, पहले समझ लेते हैं, achievement test, जहां science achievement test, math achievement test, कोई भी example ले सकते हैं, मेरे पास science achievement test की example है, यह question है, सिर्फ MC की question है, तो यह question है, जैसे आप competitive exam के question होते हैं, वैसे question है, बच्चे ने, एक right answer चूज करना है, अगर right answer है, तो आप एक mark दे देते हो, अगर गलत उतर है, तो 0 mark देते हो, टोटल मान लिजे, यह 100 question है, तो बच्चे 100 के 100 question करता है, 100 में से कोई बच्चा 30, कोई 40, कितने variation, जो variation है, this is now important, के सभी बच्चों के 90 score थोड़ी आएंगे, सभी बच्चों के 30 score नहीं आएंगे, सभी बच्चों के 40 score नहीं आएंगे, variation होगी, दूसरी example, intelligence test की ले रहा हूँ, Ravens, progressive matrices test की example है, कोई भी problem दी होती है, question कह रहे हैं इसको, और वो unsolved है, उसका right answer जैसे यहां design दिये गए हैं, और right यहां पर design इसके मताबक ढूंडना है, नीचे option दी गई हैं, उन में से right option फिल कर देना है, अगर तो आपका उत्तर right है, तो आ 9th class के बच्चों का IQ compare करना चाहते हो, male और female का करना चाहते हो, किसी और class का high average, low उनका निकालना चाहते हो, तो हमने population को पहले समझा है, मैं interested हूँ के 9th class के students पर, वो जो CBSC में पढ़ते हैं, और एक specific region यहां दिल्ली लिख लिए है, आप पंजाब लिख सकते हो, जलंदर लि हो गई, और मैं 10,000 को अब study नहीं कर सकता, तो उसका representative part study करूँगा, तो मैंने थोड़े से उन में से बच्चे select कर ले, मान लीजिए, मैं 1000 बच्चे select करता हूँ, 100 करता हूँ, जा 10 करता हूँ, यह इसलिए example दे रहा हूँ, कि sample size की बात आगी, जब normal probability curve पढ़नी है, sample size, तो है, यह क्योंकि आगे चल के समझाएं कि जैसे जैसे central limit theorem सिर्फ इतनी है, जैसे जैसे हम अपने sample size को बढ़ाते हों, तो वो distribution जो है normal होती जाती है, अब मान लीजिए, मैंने क्योंकि हमने असान सा रखना है, पहले 10 की example लेके सलते हैं, कि 10 बच्चों पर मैंने science achievement test लगाया, उसकी item को भी यह सोच लेते हैं, कि वो 10 item है, असान हो जाएगा, वैसे 100 item है वहाँ पर, अब 10 बच्चों पर मैंने वो 10 item लगाके data collect कर लिया, data collect करके यह score है, किसी बच्चे ने 1, 2, 3, 4, कितने score लिये, और कितने बच्चों ने लिए number of cases होंगे, number of subjects होंगे, number of sample होगा इध हाना, it means, curve की height जो है, वो sample को बताएगी, अब यह देखते हैं, for example, जब data collect हो गया, तो उसकी distribution देख रहे हैं, फैलाव देख रहे हैं, तो normally क्या हो सकता है, वो बता रहा हूँ, माली यह 5 score है, जितने भी बच्चे हैं, आपके 100 बच्चे, अगर हैं, 50 हैं, जितने भी हैं, यह होगा कि 5 score maximum बच्चों ने लिया, यह middle value है, central tendency, और 6 score, एक बार याद रखनी है, यह इसकी positive side है, higher score, और यह इसकी negative side है, lower value या lower score, अब 6 score जो है, वो थोड़े से कम बच्चों ने लिया, चार भी उसी तरह से उतने ही कम बच्चों ने लिया, यह एकदम इसकी mirror image बन रही है, जितने इधर उतने इधर, आगे है, 7 जो था score, वो इतने बच्चों ने लिया, इधर 3 जो था, वो इतने बच्चों ने लिया, यह 8 था, इतने बच्चों ने लिया, इधर 2 था, वो इत बच्चे ने लिया तो ये height बता रही है कितने ज्यादा students ने वो score लिया तो अगर इस curve को हम इस तरह से मिला देते हैं तो वो curve ऐसे बनेगी ये इसकी जो line है touch नहीं करा हूँ ये खुली हुई है क्योंकि ये एक characteristics बनेगा ये रही ये ऐसे करके exact ये बन गई normal probability curve याद रहे जैसे मैंने कहा था 10,000 के बच्चों का जब data collect करते हैं तो ये उतनी ज्यादा normal बनेगी जैसे जैसे sample size कम होगा तो ये deviate हो सकती है mean meridian mode को समझ लेते हैं बार-बार NFC में समझना पड़ेगा very simple example छोटे सी 5 बच्चों का score मैंने 10 item पर collect किया पहले बच्चे ने 3 score लिए एक ने 4 लिए एक ने 5 दूसरे ने 5 एक ने 8 पांच बच्चों का है ये हाना तो ये हो गया अगर मैंने mean निकालना है इन सब को plus कर दूँगा plus करके कितना आ गया 25 तो total number कितने बच्चे हैं 5 ये 5 रखा और ये आ गया mean score 5 average median क्या होता है mid point मिड मिड पॉइंट है याद रखना median mid point में मैंने arrange किया ascending order में हना increasing order में 3 4 5 5 8 तो जो mid value है ये mid point आ रहा है वो भी आ गया median भी आ गया 5 mean भी 5 मोड क्या है सबसे ज्यादा जो बार बार आ रही है digit सबसे ज्यादा बार बार कौन सी आ रही है 5 5 आ रहा है तो ये देखिए मैंने जानबुच के ये example रखी थी mode भी एक है इसमें 5 और median भी 5 है में मीन भी 5 है वो पांच बिच्चों का था आप पांच सो का पांच हजार का दस हजार का डाटा लेते हो माल के हम ये चल रहे है नौर्बल प्रॉबिल्टी करम में मीन यहां पर median median और mode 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 यहां दिखाई नहीं देता तो लिख देता हूं वो सेंटर में ही कि एक ही प्लेस पर होगा यह रहा यह एक क्रेक्टिस्टिक्स है NPC का और एक वर्ड बार बार आपको सुनने को मिलेगा bell shaped bell shaped क्यों है क्योंकि जो कर्व मैंने यहां बनाई थी आप यह देखो इसको सेंटर में से यहां काट दें यहां मीन मीडियन मोड आता है तो exact mirror image इधर जो इधर है exact इधर होगी इसको symmetrical जाम बाइस symmetrical बोलते हैं mirror image यह यह भी एक क्रेक्टिस्टिक आएगा तो वो किस से मिलता है bell से तो bell को सेंटर से यहां से यहां तक काट दो exact जो इधर है वही exact इधर होगी ऐसे कोई भी नेच्चुरल ट्रेट पर ट्रेट कौन सा achievement test IQ test aptitude test creativity test science achievement test 10th का score आपका CBSC का कोई भी यह ट्रेट हना वो अब अगर large data पर collect करते हैं और उसकी distribution हम ऐसे देखते हैं तो वो ऐसे distributed ही आएगा जैसे bell की shape है यह रही तो that is why इसको कहते हैं normally distributed data a normal probability curve यहां पर population mean median mode है और जब आप negative side में आओगे तो एक sigma एक यह ऐसे sigma है जिसको standard deviation बोलते हैं standard deviation फैलाव कितना है mean से कितने बच्चे इधर फैले हुए है negative lower value की तरफ और कितने positive value higher value की तरफ फैले हुए है वो standard deviation बताता है अभी बीएड में आपको इसकी जरूरत नहीं होगी statistical analysis जिसने करना है वो समझेंगे इसले सिर्फ इतना ही याद रहो को standard deviation one यहां minus है standard deviation two minus sigma two minus sigma three minus standard deviation को sign को sigma बोलते हैं इस तरह positive positive one sigma और positive two sigma positive three sigma last में यह line touch नहीं की हुई यह वाला gap है यह क्या बताता है कि infinity data there is no limit अगर यह touch हो जाता तो hundred percent हो जाना था है ना आगे चलके करेंगे भी किसकी division क्या बनती है division भी यहीं समझ लेते हैं यह नीचे लिखा है standard deviation minus one और plus one के बीच में 68.26 आपने सिर्फ 68 point याद रखना है 34 number percent cases इदर 34 percent cases इदर आते हैं यह average बच्चे होते हैं average IQ इतने बच्चों का होगा average achievement इतने बच्चे होगी होगी जिसकी बात लेके हम चले हैं और अगर minus two sigma से plus two sigma तक आते हो तो यह 95 percent case होगे अगर यहां से लेके यहां तक आप division देखोगे हाना तो यह 95 percent होगे अगर यहां sigma minus three से plus three तक देखने हैं तो यह 95 percent sorry 99 percent cases हो जाएंगे लगबग यहां पर 95 95 याद रखना है यहां से लेके यहां तक है यह बली कर दो यह यहां तक है हाना यह ड्रा कर लो अपने एक्जाम में ऐसे ही ऐसे एक्जाम में ड्रा कर दो क्या याद रखना है सिर्फ आपने 68 आगे चलके यही क्रेक्टरिस्टिक आएगा इतना याद रखना एक पॉइंट बन जाना ही यह ड्रा कर देना अपने अब इसकी डेफिनेशन जा मीनिंग समझ लीजे नंबर एक बैल करव है प्राबिलिटी कर्व है गॉसियन डिस्टिबूशन भी से कहा जाता है स्टेटिस्टिकल जा मैथेमेटिकल कंसेप्ट है इसक करेक्टरिस्टिक जो कोई अब्सर्व डाटा है फार एक्जमपल हमने अचीवमेंट टेस्ट का अब्सर्व डाटा साथ डाटा कुलेक्ट किया है उसको समझने के लिए यह हल्प करती है किसी एजुकेशन जान स्टेर्स जान साइकालोजी बायलोजी किसी भी साइंस में आ सेंपल साइज कम होता जाएगा यह बैल से शेप से डेविए होनी शुरू हो जाएगी के पॉइंट कर रहे हैं दूसरा पॉइंट स्मिस्ट्री स्मिट्री का एक ही मीनिग याद रखना है कि बोथ साइड राइट साइड एंड लेफ्ट साइड में मिरर इमेज बनेगी फि अब सेंपल्सिव डिसॉडर है साइकालोजी में जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटर शायद ना हो होना यह वहां पर स्क्यूड डाटा आगा तो स्क्यूड नेस को आपने एक्स्प्लेइन करना है कि जो नॉर्मल प्रॉबिल्टी कर्व में आपने बनाना है पॉइंट वो हो इसका बनाना है कि नॉर्मल प्रॉबिल्टी कर्व की 0 skewness होती है और पॉइंट लिख देना अगर कैसे पता चलता है अगर पॉजिटिवली स्क्यूड है तो वो नॉर्मल डिस्टिबिशन कर्व नहीं है पॉजटिव और नेटिव स्क्यूडनेस को यहां समझ लेते हैं ये ज्यादा असान रहेगा केक सेंटेंस में समझना है हमने ये समझा था कि कर्व के ये नेगिटिव साइड है लोर डाटा लोर वैल्यू वले और ये पॉजिटिव वैल्यू जिनके मीन स्कूर से ज्यादा स्कूर लिए है ये पॉजिटिव हो गए अगर तो ये जो वाली साइड डाउन जाती है यहाँ पर ये वाली पॉजिटिव साइड डाउन जा रही है जो डाउन है उसको देखना है वहाँ पॉजिटिव लिख दो वह बन गया positive skewed median mode कहां लाई करते है ये बीड में लिखने की जरूरत नहीं है इधर अगर negative इधर negative अगर इधर down है जिधर down है वो negative होगी it means ज्यादा बच्चों का lower higher side आया है इधर ज्यादा बच्चों ने score lower side में लिया है यहाँ नालायक बच्चे जिसको बोल सकते हैं यह word नहीं यूज करना समझाने के लिए कह रहा हूँ वो बच्चे ज्यादा हैं जहाँ होशार बच्चे ज्यादा हैं जिन्होंने score ज्यादा ले लिया normal में ऐसा नहीं होगा normal में तरफ equal होगा और mid में mean median mode ज्याद का रखना है सिर्फ आपने negative और positive ड्रा करना है ये ड्रा किया ये ड्रा किया और अगर down है इदर नीचे लिखो इसको यहाँ पर लिखो अगर यहाँ नीचे आया हुआ है और इदर उपर है तो ये negative स्क्यूढ होगा और यहाँ पर नीचे है तो इसको positive skewed कर दिया शेप से याद रखना है मैं यह कहना चाहता हूँ positive skewness की definition है negative skewness की definition है जो मैंने बताया है यह एक और जो है not normal चीज होती है कि height कितनी है अगर तो उसको कहते हैं ketosis word अगर नहीं याद रहता तो कोई बात नहीं यह देखिये अगर सेंटर में से मैंने कैसे याद रखा एक है lyptokartik lepto lepto बशिश जाद रखना है lepto अना lyptokartick leptokartik mean मैंने कैसे याद रखा हिंदी में लंबी l s d liptokartik l s a mid message ज्यादा लंबी normal से ज्यादा लंबी एल यहाँ लंबी लिख लिख लिया और यहें यहां जोड़ दिया लिप्टोकर्टिक यह या है रैड वाली आफिवाली बहुत जयाद लूंभि वाली नौरमल यह नॉर्मल है यहां से ग्रीन वाली और दूसरी क्या है, चैनल यहां क आफिक कैसे याद रखा, प्लेट जैसी, मैंने प्लेट लिख दिया, प्लेट कैसी होती है, ऐसी, मैंने ज्यादा डाउन करके दिखा दिया, ब्लू कलर से दिखा रहा हूँ, ये ऐसी, ये ज्यादा डाउन बना लो, बस, एक ये प्लेट मनाओ, एक हाइट वाली बनाओ, प्लेट से प्लेटो कर टिक, और लमभी से लिप्टो कर्टिक प्रकुंट है, आनलने लिखना है, वैसे statistical वैल्यूज उसकी होती है, 2.63, से ज्यादा कम वह लिप्टो, या प्लेटो की तरफ लिखे जाएगा, प्लेटो कर्टिक की डेफिनिशन और यह प्लेटो कर्टिक की डेफिनिशन है, मिड में हो गई यहां पर आप IQ की example लेके चलते हो तो IQ बिने test का IQ भी हम देखते हैं तो 100 को normal average समझा जाता है अगर आप data collect करते हो IQ का मान लिजे 10,000 जहां 1000 का हना जितने ज्यादा का करोगा उतने ज्यादा वो middle में 100 सबसे ज्यादा आएगा next time median and mode वो equal to mean होगे mean जहां पर mean लाई करेगा normal probability करव में वहीं पर ही median और mode लाई करेंगे it means यहां पर 100 ही mean होगा IQ में 100 ही median होगा 100 ही mode होगा पीछे 5 की बात करके आए थे 5 ही mean median mode था अगर यह एक नहीं आता नियरली नजदीक नहीं आता it means secured है next point है spread spread के लिए आपने word यूज करना है standard deviation जिसको हमने पीछे कहा था sigma तो 3 sigma की बात कर देनी है sigma बाद में काम आएगा z score t score stay 9 score को समझने के लिए जो standard deviation 0 होगा number 1 यहां पर 0 है वही mean median mode है mean 0 standard deviation के बिलकुल फैलाव नहीं है यह center की बात कर रहे हैं अभी हम जब standard deviation 1 minus 1 plus होगा और ऐसे ही positive side 2 और 3 negative side 2 और 3 है तो यह फैलाव उतना जादा है 3 पर फैलाव वह बच्चा mean से बहुत दूर है जिसका जो standard deviation 3 पर है जो standard deviation 2 पर है वो mean से थोड़ा कम दूर है और यह plus 1 वाला mean से average के बिलकुल करीब है यह रहा average standard deviation 1 यह range हमने रख ली कि यह average होंगे standard sigma जो है वो फैलाव mean से फैला हुआ कितना है score किसी बच्चे का जा बच्चों का वो बताता है probability क्योंकि हम population से sample को निकाल रहे हैं तो sample से फिर population की तरफ जाएंगे तो यह probability है estimate है जही probability help करती है statistical inferences निकालने में probability help करती है sample value से even population value calculate करने में यहाँ बात क्या करनी है कि total curve का जो area है वो आपने 100% की बात कर रहा है जैसे हमने बात की mid में 68 यहां था हना तो यहां था 95 percentage था हना तो यहां था 99.3 और 7 इतने percent था हना तो बाकी यह 3 बचा उसके लिए curve जो है यह last में पूँच जो है उसकी यहां पर space खाली है वो बाकी percent जो बचता है वो infinity है तो वह यह 100% area की बात करती है एक continuity जो score है नीचे लिखा हुआ है x axis पर वो continuous variable है नहीं बात की थी ना मोड कैसे करव बनती है यह रहा तू मोड कैसे बनेंगे for example यह रही मान लीजिए यह हाइट है यह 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 ओके यह abnormal बन गई है इसके मोड अब दो हैं दिखाई दे रहे तीस से लेके 90 score आया है यह पॉसिबल है के 50 score सबसे ज्यादा वार 10 बार आ गया है ओके ऐसे ही 55 score जो है वो भी 10 बार आ गया है यह 10-10 बार आ गया इसमें दोनों मोड बन गए normal probability कर में ऐसे दो मोड नहीं मनेंगे फॉर्मुला है formula की बात नहीं करनी जस्त यह कहना है कि formula से यह calculate हो जाती है कि sample का जो data है collect किया वो नॉर्मल के नजदीक है जा नहीं वार्ड में जो जो ट्रेट हम मैयर करते हैं data collect करते हैं उनकी जो distribution है normally ही होती है example फिर height दे सकते हो weight दे सकते हो achievement test IQ aptitude का यह बात हो चुकी है पहले approximation है यह data analysis में अनुमान लगाने के लिए है 100% accuracy NPC नहीं होती होके maximum होती है mean error जो है वो एक हद तक मानी जाती है error error कम होगी लेकिन error zero नहीं होगी जो calculation है estimation है on the basis of NPC reference point के लिए NPC यह use होती है for example statistical inferences निकालने हैं सिर्फ यह बात आप दो तिन शब्द यूज कीजिए statistical inferences अगर नहीं या तो एक important hypothesis testing and making comparison comparison के बहुत प्यान पॉइंट बनने हैं बाकी शब्द भूल जाए Central Limit Theorem average of independent variable the curve governed by mathematical properties such as Central Limit Theorem Central Limit Theorem शुरू में ही हम कम कर आए हैं कि जैसे जैसे sample size अगर sample size कम है तो वो आपकी curve जो है वो skewed बनेगी यह रही मान लीजिए ऐसे बन रही है ओके जहां यह होगी इधर वाली यह से याद रखना था है यह positive side positively skewed बन गई तो जैसे जैसे आप sample size बढ़ा रहे हो उसी population का वैसे वैसे कर्व जो है वो नॉर्मल बनती जाएगी यह theory है central limit theorem इसका संबंद क्या है sample size से sample size ज्यादा लेना चाहिए जैसे जैसे आप population के size की तरफ बढ़ोगे तो कर्व जो है अब नॉर्मल से नॉर्मल बननी शुरू हो जाएगी यह last वाली line अपने लिखनी है बस इरिकल रूल कौन सा 68 वाला 94 वा 99 नहीं याद रहता कोई बात नहीं है आपने यह लिखना है सिर्फ यह दिखाना है कर फिर शो कर देनी है और यह बता देना है कि central वाला area 34 34 और यह वाला 13.5 यह 2% 2% इनको अगर आप मिला देते हो 68% इनको आप मिला देते हो तो यह 95% इनको आप मिला देते हो यह पीछे कराए है 99% यह बात है repeated है किशन रिसर्च में और हर सब्जेक्ट में लगबग जो statistical है numerical है quantitative है वहाँ use होती है education psychology economics biology quality control इसमें use होती है तो education में आपको जो question पूछा जाता है भी एडेमेटिक लेवल पर उस पर डे नेक्स्ट वीडियो होगा कि application implication यह use of NPC in education point infinity कब ना लेते हो बना सकते हो यह बता सकते हो कि इनकी जो टेल है इसको टेल बोलते हैं यह कभी भी जो ground को छूती नहीं है अगर यह चूती आप बनाते हो तो वह wrong है इधर आप छूती य है है सेंपल साइज बढ़ाते जो बढ़ाते जो बढ़ाते जो इसमें शामल हो सकते हैं यह थी NPC, skewedness, kurtosis and उसके properties और central जो characteristics थे normal probability curve के points को याद रखने के लिए memory tricks बता रहा हूँ आपने word लिखने है अपनी copy पर continue bell for summer camp 68 to 99 इसका एक sentence भी बना सकते हो कोई भी आपको जो ठीक लगता है for example 2 या 3 summer camp लगाने के लिए 68 से 99 बार continue bell तो इसकी फिर abbreviation बना लगे कौन-कौन सी याद रखनी है यह points सारे इसमें cover हो जाएंगे for example continue का continuity जो score की थी bell का bell shape याद रह गया for का formula याद रह गया summer के s का सबसे ज़्यादा important यहाँ लिखने लगा हूँ यह symmetry है ही है यह रहा symmetry और साथ में skewness यह दो हो गए तीसरा हो गया चौथा अगर चार लिखने है शेप वैसे जरूरत नहीं है क्योंकि यह bell जो है bell shape में आ गई है नेक्स्ट है यू से यूनी मॉडल यूनी मॉडल एम से उपर लिख लेते हैं mean दूसरे से median and mode यह point होगे e से real world examples examples r से reference c से यहां लिखेंगे central limit क्यूरम आपने पूरा लिखना है a से approximation application दो पॉइंट है m से हो चुका है p से प्रॉइंट ऐसे मुझे याद हो गए 68-90 यह याद रखना है 60-95 बीच में डाल रहना है तीन डिवीजन जो बनी है अब यह देखते हैं कि इन point में से मुझे कौन सा भूल गया यह देखना जरूरी है जो भूला होगा दुबारा लिख लेंगे और याद हो जाएगा infinity एक भूला है और बाकी सारे याद रहे हैं तो है यूज इन एजुकेशन जा एजुकेशनल इंप्लिकेशन और एप्लिकेशन इन एजुकेशन थैंक यू कोई डिफिकल्ट टॉपिक को सुझेस्ट कर सकते हो ऐसा वीडियो बिना सकता हूं थैंक यू